Joe Biden ने नरेंद्र मोदी को सल्यूट किया भाई। ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट कर रही है ऑल ओवर the world की मीडिया के अंदर। पाकिस्तान G20 summit के अंदर पार्टिसिपेट ही नहीं कर सकता, पाकिस्तान हिस्सेदारी नहीं है।
पाकिस्तान इस वक्त अफगानिस्तान का नक्शा पेश कर रहा है।
वो अपनी तरक्की कर रहे हैं। इस वक्त उनके पास 600 बिलियन डॉलर्स पड़े हुए हैं।
जहाँ भी इंडियंस हैं they are doing well and they are respected. ना वो क्राइम में इन्वॉल्व है ना किसी दूसरे नेगेटिव एक्टिविटीज़ में है।
तो मोदी को खड़े होकर सल्यूट किया जो बाइडन ने। तो इसके ऊपर मीडिया ने बहुत हाइप क्रिएट किया कि क्या वजह
तो आपने ये छोटा सा क्लिप देखा, आप देख सकते हैं कि ये जो पिक्चर्स है, ये पिक्चर अभी हाल फिलहाल में हर जगह मेन स्ट्रीम मीडिया हो या सोशल मीडिया हो, बहुत वायरल हो रही है। और इस पिक्चर को आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भारत कितना इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है ग्लोबल वर्ल्ड में। अगर अमेरिका का राष्ट्रपति मोदी जी को इस तरीके से कर रहा है और मोदी जी भी वहाँ से इस तरीके से कर रहे हैं, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि यूएस के लिए इंडिया कितना इम्पोर्टेंट है। पहले ये पूरा क्लिप देखते हैं, वीडियो के लास्ट में करते हैं इस टॉपिक पर डिटेल में बात। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को।
नरेंद्र मोदी को सल्यूट किया भाई। ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट कर रही है ऑल ओवर the world की मीडिया के अंदर। गाइस इसी के साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ, पाकिस्तान G20 summit के अंदर पार्टिसिपेट ही नहीं कर सकता, पाकिस्तान हिस्सेदारी नहीं है। पाकिस्तानी पब्लिक के पास जाऊंगा, उनसे पूछूंगा कि क्या वजूहात है, क्या मसाइल हैं पाकिस्तान फेस कर रहा है इस टाइम के अंदर, और G20 summit के अंदर पाकिस्तान पार्टिसिपेट क्यों नहीं कर सकता, पाकिस्तान इस अहल क्यों नहीं है, इस बारे में पाकिस्तानी पब्लिक से पूछूंगा। India day by day develop क्यों होता जा रहा है, किस वजह से तरक्की कर रहा है, क्या वजूहात है उसके डेवलप होने के पीछे। Joe Biden summit के अंदर आए और आते साथ ही, एंटर होते साथ ही मोदी पर नज़र पड़ी तो मोदी को खड़े होकर सल्यूट किया जो बाइडन ने। तो इसके ऊपर मीडिया ने बहुत हाइप क्रिएट किया कि क्या वजूहात हैं, क्या इंडिया ने इतनी रिस्पेक्ट हासिल कर ली कि अमेरिका जैसी कंट्री भी सल्यूट कर रही है और जो बाइडन आकर सल्यूट कर रहा है इंडिया को।
एक्चुअली ये सलूट जो जो बाइडन जो है वो मोदी को नहीं कर रहा, वो बेसिकली एक पॉलिसी मैटर होता है। पॉलिसीज़ उनकी इतनी स्ट्रांग है, इंडिया एक बहुत बड़ी इकॉनमी है, तो वो उसको सल्यूट कर रहा होता है। तो ये कोई पर्सनल रिलेशंस इसके अंदर नहीं आते कि वो उसका कोई बहुत अच्छा कोई दोस्त है तो उसको सल्यूट कर रहा है, वो ऐसी कोई बात नहीं होती।
सर, बाय नेशन इंडिया कैसा है?
By nation, by nation तो आपको पता है वहाँ पे बहुत ज़्यादा मुस्लिम्स भी हैं, हिंदू भी हैं, और अगर पाकिस्तान भी देखें तो पाकिस्तान भी इंडिया से ही लैदा हुआ है, तो बाय नेशन तो हमारी तरह के ही लोग हैं वहाँ पे भी।
by nation तो सर, हमारी तरह के लोग होने के बावजूद भी वो स्ट्रॉन्ग तो होंगे ना किसी न किसी चीज़ से, जो इतना डेवलप कर गए अपने आप को, अपनी सोच बदली, मुल्क बदल दिया। हमारी सोच कैसी है, क्या हमने सोच बदली है? अगर सोच बदली तो मुल्क क्यों नहीं बदला, अगर नहीं बदली तो कब बदलेंगे?
एक्चुअली ये मल्टी फैक्टर है, इसमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो इन्वॉल्व हैं। यानी।
सिविलियन गवर्नमेंट को चलने ना देना और बार बार इस मुल्क के अंदर आपको पता है मार्शल लॉज लगते रहे। इंडिया में आज तक कोई भी मार्शल लॉ नहीं लगा, इसकी क्या वजह है? तो ये सारी हमें बैठ के एक ग्रैंड डायलॉग की ज़रूरत है जिसमें सारी पार्टीज़ को बैठना चाहिए साथ, इस्टेब्लिशमेंट को भी बैठना चाहिए और बैठ के जो है ना इसका फ़ैसला करें कि मुल्क को अगर तो बचाना है, इकॉनमी को बूस्ट देनी है तो सबको मिल के काम करना पड़ेगा।
पे तो अभी तो हम हम कॉटन भी इंपोर्ट कर रहे हैं इंडिया से। इंडिया को डिमांड की थी कि इंडिया से रिक्वेस्ट की थी कि भाई हमें कॉटन दे दो, हमारे पास कॉटन की शॉर्टेज हो गई है।
इस वक्त
ज़र्रई मुल्क होने के बावजूद भी सर हम गंदम इंडिया को कह रहे थे, चावल कह रहे थे कि भाई आप हमें दे दो। रशिया के साथ जो डील करके आए थे इमरान खान साहब, वो तो कैंसिल होगी।
इस वक्त।
So India has this huge reach और जहां जहां भी इंडियंस हैं they are doing well and they are respected. ना वो क्राइम में इन्वॉल्व है ना किसी दूसरे नेगेटिव एक्टिविटीज में है। तो इंडिया का जो एक्सपीरियंस होता है लोगों को through Indians who live in their communities is always positive. तो देखिए आप ऋषि सुनाक बन गए हैं प्राइम मिनिस्टर बरतानिया के, फॉरेन मिनिस्टर ऑफ सिंगापुर भी इंडियन है। तो इस तरह की जो इंडियन डायस्पोरा है उससे इंडिया का सॉफ्ट पावर भी काफी ऑलरेडी था पहले और अब भी बढ़ रहा है। So these are an important मतलब एस्पेक्ट्स जिसके वजह से इंडिया को इतनी इज्जत इंटरनेशनली मिलती है। uh, मैं आपको बताता हूँ, मैं चार पांच साल पहले I really travel the Middle East quite a bit to do research on Sufism. तो मैं एक जगह गया था टर्की में, जो बहुत सारे लोग थे, दस हजार से ज़्यादा लोग बैठे हुए थे, एक बहुत बड़ी गैदरिंग थी। तो it was impossible for me to go close to the speaker जो शेख थे, लेकिन वो बात गई उनको थ्रू पीपल के there is somebody from India. तो के हिंदुस्तान कह के वो उठ के आके मुझसे मिल गए, not because of me or my stature but because and only because I was from India. Egypt में भी इस तरह का काफ़ी, so there are many places in the world, Europe में भी अब इंडियंस की काफ़ी रिस्पेक्ट होने लगी है and India is beginning to use this, मतलब इंडिया अपनी डिप्लोमेसी में इसका इस्तेमाल भी कर रहा। India is going to get a taste of global leadership, तो थोड़ा मजा चखेंगे कि global leadership, but it is also a test. I don't know whether you have seen this, but YouTube पे बाज़ चैनल्स और खाली वो क्लिप्स लगाए हैं जहाँ मोदी से मोदी की मुलाकात बाइडन से हुई, मोदी की मुलाकात ऋषि सुनाक से हुई, मोदी की मुलाकात विथ जी जिनपिंग। आप नोटिस करें in all those meetings Modi is talking. Have you noticed कि Modi is talking,
Yeah, yeah.
listening, right? It's ऐसा नहीं है कि जैसे कि बाइडन ऐसा हाथ रखा हुआ है लेकिन मोदी की उंगली चल रही है, he is the one talking. So I have a feeling कि he is more prepared for these meetings than they are.
कि he has something to तो हमारे पास हम लोग कभी लोगों को कहते हैं या स्टूडेंट्स को कि you should have a elevator pitch.
सही।
तो मेरे ख्याल से Modi is coming with this elevator pitches ready. जैसे मुलाकात होती है is engaging because you can see Xi Jinping और बाइडन दोनों बड़े गौर।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से बताया जा रहा है कि भारत अपने आप को किस तरीके से आगे ले जा रहा है और किस तरीके से हर वक्त भारत एक चीज़ साबित कर रहा है कि वो इस ग्लोबल वर्ल्ड में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ये पिक्चर जो है यूएस के प्रेसिडेंट joe Biden और मोदी जी की बाली में अभी आपको पता है टी G20 summit हुआ, जिसको मतलब जिसमें दुनिया की टॉप ट्वेंटी जीडीपी वाइज जो कंट्री होती हैं सबसे आगे वो पार्टिसिपेट करती हैं। इंडिया में आपको पता होगा कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात इस मतलब G20 summit में सबसे ज़्यादा हाईलाइट जो अपने यूके के ऋषि सुनक है उनके साथ मुलाकात हुई, उसको लेकर काफ़ी मीडिया में कवर किया गया। और ऋषि सुनक आप जानते हैं कि हिंदू हैं तो इस वजह से काफ़ी कवर किया गया। और ऋषि सुनक ने मोदी जी से मुलाकात के बाद हिंदी में ट्वीट किया, जिसको भी काफ़ी हाईलाइट किया गया। हालांकि ये बहुत कोई नई चीज़ नहीं है, कई देश के राष्ट्राध्यक्ष ऐसा कर चुके हैं और हिंदी में ट्वीट काफ़ी बार हुए हैं। आप अरब कंट्रीज़ के राष्ट्राध्यक्ष को देखें या आप इज़राइल के जो नेतन्याहू थे और जो नए हैं वो, और ऑस्ट्रेलियन, जर्मन, बहुत बार ऐसा हुआ है कि हिंदी में ट्वीट किया गया है। और मोदी जी भी जब जिस कंट्री में जाते हैं ना उसी लैंग्वेज में ट्वीट करते हैं, ये भी मोदी जी की एक क्वालिटी है। तो उस चक्कर में ऐसा सीन होता है। अब प्रेसिडेंट joe Biden और ये मोदी जी की पिक्चर जो वायरल हो रही है, इसको देखकर तो मुझे काफ़ी गर्व महसूस हो रहा है। अब पिक्चर को देखिए और पिक्चर्स के मतलब आप जेस्चर पोस्चर से अंदाज़ा लगाइए कि भारत की वैल्यू क्या है। आपको क्या लगता है इस वीडियो को देखने के बाद? प्लीज़ comment में अपनी राय दें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। मैं मिलता हूँ आपको बहुत जल्द एक नए वीडियो के साथ।